हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड इसमें भी बहुत सारी चीज़ों को कवर करना है, तो चलिए फॉर्मेलिटी के साथ एज यूजुअल शुरुआत करेंगे। मतलब अमेरिकन बाज़ार कैसा चल रहा है, बीच में तो हम लोगों ने देखा था, अभी वीडियो भी कवर किया था कि ज़बरदस्त गिरावट थी। सो अभी अगर हम लोग बात करेंगे तो 350 पॉइंट्स के आसपास की रफली गिरावट है। अभी अगर कोई डायरेक्टली 350 देखेगा तो उसको बुरा लगेगा, बट जिन्होंने अभी अभी देखा है कि अमेरिकन बाज़ार 700 पॉइंट के आसपास हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला था, तो उस हिसाब से तो हम कह सकते हैं काफ़ी अच्छी रिकवरी निचले स्तर से हम लोग को होती हुई देखने को मिल चुकी है। सेम अगर हम लोग नैस्डैक की भी बात करेंगे तो नैस्डैक में भी अभी फिलहाल 100 पॉइंट की गिरावट है, बीच में तो 200 पॉइंट के आसपास की गिरावट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। रीज़न बिल्कुल साफ है, जीडीपी का डेटा काफ़ी ख़राब देखने को मिला, 2.4 एक्सपेक्टेड था एंड अभी की अगर हम लोग बात करें तो कितना आ चुका है, 1.6%। तो काफ़ी पुअर डेटा देखने को यहाँ पे मिल चुका है। और स्टैगफ्लेशन की बातें, बाजार में कुछ ना कुछ तो टॉपिक चाहिए भाई प्लस माइनस करने के लिए, तो इस चीज़ के चलते अमेरिकन बाजार फिलहाल तो डाउन नजर आ रहे हैं। रिफ्रेश कर लूँ, देख लेता हूँ तो वापस हम लोग को आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हेवी चीज़ें चल रही है। अभी वापस साढ़े चार सौ, सवा चार सौ पॉइंट की गिरावट नज़र यहाँ पे आ रही है। ठीक है, हमारे एडीआर की बात करेंगे तो कैसा चल रहा है हमारा एडीआर। इन्फोसिस का एडीआर पॉइंट जीरो थ्री, थोड़ा सा हल्का सा डाउन। विप्रो का एडीआर एक परसेंट नीचे, आईसीआईसीआई बैंक का एडीआर डेढ़ परसेंट ऊपर, एचडीएफसी बैंक का एडीआर थोड़ा सा लाल निशान में है। डॉक्टर रेड्डीज़ की बात करें, एडीआर अच्छा करना चाहिए because doctor Reddy's हमारे मार्केट में आज चार पाँच परसेंट ऊपर था, साढ़े चार परसेंट हमारा डॉक्टर रेड्डीज़ का जो एडीआर है वो भी ऊपर नज़र आ रहा है। Then TCS की बात करेंगे तो टीसीएस से रिलेटेड हम लोग को एक न्यूज़ देखने को यहाँ पे मिल रही है, किस चीज़ के चलते, तो टीसीएस एंड एडब्ल्यूएस की अगर हम लोग बात करें तो पार्टनरशिप हम लोग को इन दोनों के देखने को मिल रही है, किस चीज़ के चलते, to enter into the cloud and AI, artificial intelligence की बात करें एंड क्लाउड की बात करें, वो हम लोग को फिलहाल तो पार्टनरशिप्स देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड इस चीज़ के चलते हम लोग डेफिनेटली यहाँ पे कह सकते हैं कि एडब्ल्यूएस यहाँ पे क्या करेगा, सपोर्ट करेगा अपस्किलिंग करने के लिए, रीस्किलिंग करने के लिए। टीसीएस के जो एम्प्लॉयज़ हम लोग को देखने को मिल जाते हैं लगभग पच्चीस हज़ार, ये क्लाउड एंड एआई से रिलेटेड उन ये चीज़ें हैंडल करनी आनी चाहिए ना। तो इस चीज़ के चलते मतलब आप जितना ज़्यादा एक क्लाउड की बात करें, एआई से रिलेटेड टेक्नोलॉजी को जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप सीखोगे, उतना ही ज़्यादा आप आने वाले जो फ्यूचर में इससे रिलेटेड जो बातें की जाती है ना कि एआई आपका जॉब खाएगा, तो अगर आपको एआई से रिलेटेड चीज़ें टेक्नोलॉजी नहीं आती है तो डेफिनेटली फिर आपका जॉब यहाँ पे खाया जा सकता है। ठीक है, तो इस प्रकार के मतलब अपने आप को अपग्रेड रखना, ये हर वक्त का आप सभी लोगों को पता ही ये इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे रहता है। अगर आप एम्प्लॉय फील्ड में आते हो तो उस हिसाब से सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। पीबी फिनटेक की बात करेंगे, जिसको हम लोग पॉलिसी बाजार के नाम से भी जानते हैं, साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी नज़र आ जाती है। ऑनलाइन इंश्योरेंस वाली एक कंपनी है एंड काफ़ी एक अच्छी खबर देखने को मिल रही है, जहाँ पे बताया जा रहा है कि यूएस बेस्ड कैपिटल ग्रुप जो हम लोग को देखने को मिल रहा है, उन्होंने और सवा छः परसेंट का स्टेक पीबी फिनटेक में खरीदा है लगभग सत्ताईस सौ सत्तर करोड़ में। ठीक है, तो ये जो बड़े-बड़े कंपनीज खरीदते हैं भाई, ये एक दो दिन के लिए नहीं, एक दो हफ्ते के लिए नहीं, एक दो महीने के लिए खरीदते, बहुत लंबी अवधि के लिए ये स्टेक यहाँ पे खरीदा जाता है, पच्चीस सौ पच्चीस सौ करोड़ का से भी ज़्यादा का माल उठाया जा रहा है। सो लंबी अवधि के लिए यहाँ पे उठाया जाता है, ठीक है, बहुत कुछ रिसर्च स्टडी करते हैं उस हिसाब से। तो इंश्योरेंस सेगमेंट में अगर देखा गया डिजिटली परफॉर्मेंस अगर किसी का चल रहा है वो पीबी फिनटेक का ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। और ये भी कंपनी सेम लाइक Zomato की जैसी ही है, मतलब लगातार हम लोग को पहले कंपनी के loss loss minus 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 में देखने को मिल रहे थे, अभी कंपनी ब्रेक इवन के करीब एंड वो सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। तो उसी हिसाब से आपको चार्ट पैटर्न में भी वो एक चेंज ज़रूर नज़र यहाँ पे आ जाएगा। तो ये आपको समझ में आना चाहिए कि कब यहाँ पे एक चीज़ों को डीपली स्टडी करना होता है करके। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें रिपोर्ट के जरिए एक खबर सामने आ रही है जो कि है आईपीओ से रिलेटेड। सो क्या बात सामने आ रही है तो आप सभी लोगों को पता है फर्स्ट क्राई का आईपीओ यहाँ पे सामने आने वाला था, बट फिलहाल अभी बताया जा रहा है कि ये लगभग 500 मिलियन डॉलर का आईपीओ था, बड़ा आईपीओ था, वो शायद से अभी हम लोग को विड्रॉ होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। क्यों? क्योंकि कुछ तो स्क्रूटनी हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रही है, रेगुलेटरी मतलब सेबी के अप्रूवल की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पे कुछ स्क्रूटनी हम लोग को देखने को मिल रही है, छानबीन देखने को मिल रही है। इस चीज़ के चलते शायद से ये आईपीओ हम लोग को विड्रॉ होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाए, मतलब नहीं आएगा करके आप ऐसा भी कह सकते हो। कल की बात करें, कल बोले तो टुमारो की अगर हम लोग बात करें तो काफ़ी सारे बड़े बड़े कंपनी के नंबर देखने को मिलेंगे, अतुल लिमिटेड के नंबर देखने को मिलेंगे, Bajaj Finance की होल्डिंग कंपनी बजाज फिनसर्व के नंबर देखने को मिलेंगे, बजाज होल्डिंग जो इनकी अल्टीमेट होल्डिंग कंपनी है उनके नंबर देखने को यहाँ पे मिलेंगे। Then उसी के साथ साथ एक्सेल टेक जो कि एआई में बड़ी जो कंपनियां हैं उनमें सबसे अच्छा काम कर रही है उसके नंबर देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। Then उसी के साथ साथ मारुति के नंबर सामने यहाँ पे आने वाले हैं। Then अगर थोड़ा सा और अगर हम नीचे जाए तो उसी के साथ साथ मोतीलाल के नंबर हम लोग को देखने को मिलेंगे। सो इन्होंने कॉर्पोरेट एक्शन का भी अनाउंसमेंट किया था, तो वो भी एक देखने वाली बात रहेगी भविष्य में क्या होता है। एस बी आई लाइफ की बात करें, ये भी निफ्टी फिफ्टी वाली कंपनी, एस बी I card के नंबर देखने को मिलने वाले हैं, तो ज़रूर इनको नोट करके रख लेना। श्रीराम फाइनेंस की बात करें, ये भी काफ़ी लोगों को पता नहीं होगा, पता नहीं होगा मतलब पता है बट क्लिक नहीं होता है भाई, ये भी निफ्टी फिफ्टी का पार्ट है, आप सभी लोगों को पता ही यहाँ पे यूपीएल को भगा दिया जा चुका है, तो इनके पहली बार निफ्टी फिफ्टी में इंक्लूजन के बाद नंबर हम लोग को देखने को मिलने वाले। Then Utkarsh small finance bank के नंबर देखने को मिलेंगे, वीएसटी इंडस्ट्री सिगारेट वाली कंपनी के नंबर देखने को यहाँ पे। अच्छा ये कब है, यही तक हम लोग को नंबर देखने को मिलेंगे। उसके बाद ट्वेंटी सेवेंथ के नंबर हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को मिलेंगे। तो कल के जितने इंपॉर्टेंट नंबर थे वो थोड़े से आप लोगों को नोट डाउन यहाँ पे कर दिए जा चुके हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ की ओर, जो कि है नियोजन केमिकल। नियोजन केमिकल की अगर बात करें, ठीक है, छोटी कंपनी, रिस्की टाइप की कंपनी, बीच में मैंने इससे रिलेटेड भी डिटेल वीडियो बनाया था कि कैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल के बैटरी सेल्स के बिजनेस में ये कंपनी भी एंटर यहाँ पे कर चुका है, वो भी मित्सुबिशी के साथ। जापान की जो बहुत बड़ी कंपनी है, हमारे इधर कैसे टाटा ग्रुप बोला जाता है वैसे ही जापान का मित्सुबिशी ग्रुप बोला जाता है, उनके साथ इन्होंने टाइप किया। आने वाले नेक्स्ट दस साल में कंपनी कैसे इस सेगमेंट का फायदा उठाना चाहती है उसका फोरकास्टिंग भी उन्होंने सामने रखा था। आज के दिन सवा ग्यारह परसेंट की दमदार तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड तेज़ी के पीछे का रीज़न है दोस्तों कि इनके जो टारगेट है वो बढ़ाए दिए जा चुके हैं, अठारह सौ चालीस तक ये स्टॉक जा सकता है। ऐसी चीज़ें हमारे सामने आती है फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। और इसके पीछे का मेजर रीज़न यही बताया जा रहा है कि जो है मित्सुबिशी के साथ उन्होंने यहाँ पे टाइप करके यहाँ पे रखा हुआ है कि आने वाले समय में 2030 तक आपको पता है थर्टी परसेंट का जो मार्केट शेयर ये कैप्चर करने की भी बात यहाँ पे कर रहे हैं, उस हिसाब से ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस ये यहाँ पे दे सकते हैं करके। तो ज़रूर आप चाहो तो न्यूजन केमिकल को स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। Then next बात करेंगे तो गोल्ड का प्राइस आप देख सकते हैं हल्का सा थोड़ा सा डाउन आते हुए देखने को मिला है। ये चीज़ मैंने सिखा के रखी हुई है कि गोल्ड ऐसे हल्का सा डाउन हुआ एंड उसी के साथ साथ ऑयल हल्का सा डाउन हुआ, मतलब क्या है कि वॉर थोड़ा सा शांत हो रहा है करके। सो ये दो पैरामीटर रहते तो गोल्ड डाउन, थोड़ा सा क्रूड ऑयल भी डाउन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर ये भड़क गए तो समझ लेना कि वॉर जैसी स्थिति गंभीर बनती जा रही है करके, ठीक है। तो ये कुछ आ, हम कह सकते हैं पैरामीटर्स होते हैं जिससे हम लोग इन चीज़ों का अनुमान लगाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे एक्सिस बैंक के कल के दिन नंबर देखे थे, सब कुछ बढ़िया नज़र आया था, असेट क्वालिटी, प्रोविजनिंग, then उसी के साथ साथ प्रॉफिटेबिलिटी जितना अच्छा था सब कुछ हम लोगों ने मतलब आखिरी वीडियो में कवर किया था और उसी का नतीजा है छः परसेंट की दमदार तेजी एक्सिस बैंक में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। ये भी बड़ी कंपनी साढ़े तीन लाख करोड़ का मार्केट कैप है, पाँच साल में डबल करके देना चाहिए हम यहाँ पे कह सकते हैं। इसने भी काफ़ी टाइम तक डिसअपॉइंटमेंट यहाँ पे दिखाई है, बट फिलहाल जाके हम कह सकते हैं दोस्तों कि अभी कोविड से जो यहाँ पे गिरा था उसके बाद अभी ये भागते हुए लगातार हम लोग को देखने को मिला है along with the good quarterly results. तो ज़रूर आप इसके ऊपर फोकस यहाँ पे रख सकते हो। कोटक बैंक के बाद अगर देखा गया काफ़ी लोगों का जो फोकस है वो इस बैंक की ओर भी शिफ्ट यहाँ पे हो सकता है क्योंकि इन्होंने नंबर भी अच्छे दिखाए। एंड अगर फिलहाल देखा गया एक्सिस बैंक के ऊपर वो कौन सा है, सुब्रमण्यम स्वामी जी से रिलेटेड जो एलिगेशन लगा है वो तो हाई कोर्ट में कोर्ट या में वो मैटर यहाँ पे चल रहा है, वो कितना सच झूठ वो तो बाद में ही पता चलेगा। फिलहाल तो ये सारी चीज़ें इनके फेवर में हम लोगों को नंबर्स के हिसाब से अच्छी खासी चलती हुई देखने को मिल रही है। लोधा बिल्डर्स की बात करें, कल के दिन नंबर्स हम लोगों ने यहाँ पे देखे थे, नंबर तो वैसे पुअर थे बट थोड़ा सा एस्टिमेट को बीट किया था, बट स्टिल अगर हम लोग देखेंगे तो ओवरऑल जो कंक्लूजन निकला है तीन परसेंट की गिरावट ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। नेक्स्ट बात करेंगे Vikas life care penny stock जो लगातार दो तीन दिन से पचास करोड़ की न्यूज़ के चलते भाग रहा था, उसने आज के दिन थोड़ा सा फुल स्टॉप लगा दिया है, रोक दिया जा चुका है। साढ़े चार परसेंट की गिरावट हम लोग को इस स्टॉक में देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों Mahindra and Mahindra financial services जो एक खबर के चलते लगातार गिरावट देखने को मिली थी। कौन सी खबर कि डेढ़ सौ करोड़ तक का फ्रॉड यहाँ पे देखने को मिल सकता है। नॉर्थ ईस्ट की जो ब्रांच है, अभी ये इन्वेस्टिगेशन के लिए टाइम यहाँ पे लगेगा, उससे लेके अभी तक लगातार हम लोग को फिलहाल तो गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन पेटीएम की बात करें, काफ़ी पेटीएम के फैन फॉलोइंग देखने को मिल रही है। कमेंट सेक्शन में पूछा आता है अरे भाई क्या ही करोगे पेटीएम में, लगातार गिरावट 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 ही देखने को मिल रही है। बीच बीच में ऐसे तेज़ी लाती जाएगी, आपको पता ही है भाई बकरे तो फंसाने हैं, जिनको बिजनेस से कोई लेना देना होता नहीं है। प्राइसिंग देखकर इमोशनल होकर जो पैसा लगा देते हैं वो यही सुनना चाहते हैं कि भाई मैं तो बोलूँगा भाई हज़ार जाएगा दो हज़ार जाएगा तो उनको अच्छा लगेगा। तो ये बोल बिल कर कुछ नहीं होता है दोस्तों, ठीक है। अगर ऐसा होता तो शेयर मार्केट वाले जो कंपनियां होती वैसे यूट्यूब पर वीडियो बनाने वालों को ही पैसे देती, भाई तुम चिल्लाओ करके और स्टॉक भागेगा करके। तो ये सब बचकानी बातें हैं। कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा होना चाहिए और बड़े लोग जब पैसा लगाते तभी वो स्टॉक भागता है। एंड वो उन बड़े लोगों ने अगर यहाँ पे पैसा रिटर्न करके रखा, वहाँ पे रुका कर रखा, तभी वो स्टॉक की तेज़ी भी टिक जाती है, वरना बाकी सारी चीज़ें कोई काम की नहीं होती। अगर आप ख़राब बिजनेस करोगे तो इस प्रकार के नज़ारे हम लोग को बार बार देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। अभी इनके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन लगाए जा चुके हैं, पेटीएम पेमेंट बैंक भी हम लोगों को पता है बंद होते हुए देखने को मिल चुकी है। सो ये रिस्ट्रिक्शन कब हटेंगे गॉड नोज, एंड कब ये कम बैक करेंगे। इनका रेवेन्यू की धज्जियाँ उड़ने वाली है, नेगेटिविटी रिपोर्ट, बड़े बड़े जो ब्रोकरेजेस है उन्होंने भी सारी नेगेटिव रिपोर्टिंग करके रखी हुई है, तो बड़े प्लेयर का भी एंट्री का चांसेस ना के बराबर देखने को मिल रहा है। रिटेल इन्वेस्टर इमोशनली चलते रहते हैं। इरेडा की बात करेंगे तो कंपनी के जो सीएमडी है तो उनका कुछ बयान हम लोग को देखने को मिले, जैसे कि रिन्यूएबल एनर्जीज की अगर हम लोग बात करें तो एक इमर्जिंग सेक्टर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड इसमें इनोवेटिव अगर हम लोग फाइनेंसिंग सॉल्यूशंस की भी बात करें तो उसको भी यहाँ पे प्रपोज करने की बात फिलहाल तो यहाँ पे कर रहे हैं। सो ये सारा स्पीच उन्होंने यहाँ पे कहाँ पे दिया था, तो हम कह सकते हैं ट्वेंटी सिक्स वर्ल्ड एनर्जी कांग्रेस हम लोगों को जो नीदरलैंड में देखने को यहाँ पे मिल जाता है। ठीक है, कांग्रेस मतलब यहाँ पे कोई पॉलिटिकली बात मत पकड़ लेना, यहाँ पे हम नीदरलैंड की बात करें तो वहाँ पे उन्होंने ये बातें फिलहाल तो सामने यहाँ पे रखी हुई थी। नेक्स्ट बात करेंगे F S D S activities, छः हज़ार करोड़ का माल डी एस ने आज के दिन खरीदा। एफ एस एज यूजुअल बेचने का काम कर रहे हैं, लगभग अट्ठाईस सौ करोड़ का माल उन्होंने यहाँ पे बेचा है। एच की बात करें, नंबर कल के दिन देखा था, डाउनफॉल वाला था, एक परसेंट की गिरावट एच में भी देखने को मिल चुकी है। सो ठीक है दोस्तों, जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सारे कवर कर लिए। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो लाइक एज वेल शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, या फिर आप कह सकते हो मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।